सरोकार।
क्या लग रहा है, क्या है चुनावी क्या माहौल है यहाँ पर?
सरकार अपनी बखान कर रही है।
यहाँ पे विभिन्न प्रकार की मेजोरिटियाँ होती है, सबका अपना अपना जो है मत।
किस तरह से देखते हैं इस बार क्या माहौल है चुनाव?
इस बार माहौल बहुत ही बदला हुआ है।
क्या कहना, किसको वोट देंगे इस बार?
मैंने बोल दिया मैं भारतीय जनता पार्टी से हूं, तो मेरी वोट कहाँ जाएगी।
अब आपको बताना पड़ेगा कि विकास कितना हुआ है।
ना सिख देखा ना ईसाई देखा, उन्होंने सभी को ढाई लाख रुपए दिए घर बनाने के लिए।
किसको वोट देना चाहेंगे?
क्या मोदी जी और योगी जी हैं, वो फुल स्टॉप होता ना कि क्वेश्चन मार्क।
दो हज़ार बाईस में किसे चाहते हैं?
नमस्कार, मैं हूं मुस्कान अजमानी और आप देख रहे हैं प्रदेश का सबसे विश्वसनीय चैनल प्राइम टीवी। तो समय हो गया है इस वक्त की बड़ी खबरों से आपको रूबरू कराने का, जहां बीते जनवरी को शुरू हुआ यूपी विधानसभा चुनावी प्रक्रिया का अंतिम पड़ाव गुरुवार यानी कि दस मार्च को मतगणना के साथ पूरा होगा। केंद्रीय चुनाव आयोग के निर्देश के अनुसार गुरुवार को सुबह आठ बजे से मतगणना शुरू होगी। सबसे पहले पोस्टल बैलेट और सर्विस वोट की गिनती शुरू होगी, जिसके आधे घंटे बाद ही इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीनों की कंट्रोल यूनिट में दर्ज हुए वोटों की भी गणना शुरू हो जाएगी। अनुमान है कि सुबह दस बजे से ग्यारह बजे के बीच शुरुआती रुझान आना शुरू हो जाएंगे। चूंकि इस बार पोस्टल बैलेट काफी ज्यादा तादाद में पड़े हैं, इसलिए हर सीट के अंतिम परिणाम की घोषणा देर में हो सकती है। तो आपको बताते चले कि बीते फरवरी से उत्तर प्रदेश में लोकतंत्र का महापर्व चल रहा था, यानी कि मतदान हो रहा था। तो इस दौरान कल यानी कि दस मार्च को उसी चुनाव के नतीजे आएंगे। इस वक्त आप अपनी टीवी स्क्रीन पर भी देख रहे हैं लखनऊ, रायबरेली, गोरखपुर और बस्ती की ऐसी तस्वीरें सामने आ रही हैं जहां मतगणना के पहले सपा कार्यकर्ताओं ने मतगणना स्थल के बाहर लगातार ई वी एम की निगरानी के लिए पहुंच रहे हैं। भारी संख्या में ई वी एम की निगरानी के लिए सपा समेत तमाम पार्टी के कार्यकर्ता पहुंच रहे हैं, जिसको लेकर पुलिस प्रशासन भी अलर्ट हो चुका है और मतगणना स्थल के बाहर भारी पुलिस बल को तैनात किया गया है। वहीं आपको बताते चले कि फरवरी में मतदान जो है वो मतदान की प्रक्रिया शुरू हो चुकी थी, यानी कि फरवरी से ही यूपी में लोकतंत्र के महापर्व की शुरुआत हो चुकी थी, जो अब अपने अंतिम पड़ाव की ओर तेजी से बढ़ रही है और इसका अंतिम पड़ाव कल यानी कि दस मार्च को पूरी तरह से समाप्त हो जाएगा, जब यूपी में किसकी सत्ता है इसका खुलासा होगा। इस दौरान मतगणना के पहले लखनऊ, रायबरेली, गोरखपुर और बस्ती में तमाम पार्टी के प्रत्याशी, साथ ही सपा के सबसे ज्यादा प्रत्याशी लगातार मतगणना स्थल के बाहर पहुंच रहे हैं ई वी एम की निगरानी के लिए। इस खबर पर तमाम जानकारी के लिए लखनऊ से हमारे संवाददाता विभांशु और रायबरेली से ओम शंकर जी जुड़ चुके हैं। तो ओम शंकर जी, कल मतगणना के जो नतीजे यानी कि उत्तर प्रदेश में जो भी चुनाव हुए थे उसके कल नतीजे आएंगे, इसको लेकर प्रशासन ने क्या कुछ तैयारी कर रखी है? ओम शंकर जी।
जी हाँ, रायबरेली जनपद की अगर जो बात करी जाए तो यहाँ पर जो है जिला प्रशासन ने पूरी तैयारी कर ली है और पैरामिलिट्री की छह कंपनियां रायबरेली पहुंच चुकी हैं। हालांकि Exit Poll आने के बाद कहीं ना कहीं समाजवादी पार्टियों में थोड़ी सी निराशा के भाव जरूर दिख रहे हैं और अखिलेश यादव के आह्वान पर ये हर जो है टेबल पर दो अधिवक्ताओं की नियुक्ति करनी होनी चाहिए।
जी
उसी के तहत जहां पर ई वी एम रखी है स्ट्रांग रूम के बाहर समाजवादी जो कार्यकर्ता है वो बड़ी संख्या में रात भर वहां पर बैठे रहे हैं।
जी विभांशु, मेरा प्रश्न आपसे है कि कल उत्तर प्रदेश में जो मतगणना है उसका खुलासा हो जाएगा, इसको लेकर लखनऊ के प्रशासन ने क्या कुछ तैयारियां कर रखी हैं?
जी मुस्कान, अगर बात करें तो जो भी स्ट्रांग रूम है उसको सी आर पी एफ के कब्जे में अभी रखा गया है, सी आर पी एफ की निगरानी कर रही है।
जी
वहीं जब मतदान शुरू होगा तो जैसे मतदान मतदान के समय ऐसे उड़ान दस्ता बनाए जाते हैं जो पूरे पोलिंग को देखते हैं, वैसे ही मतगणना के दौरान डी एम समेत जो जो क्षेत्र होते हैं जहां एस पी होते हैं, या अगर बात की जाए लखनऊ जैसे शहरों की, यहाँ कमिश्नर होते हैं, ऐसे आला अधिकारियों की पूरी निगरानी होती है और पूरी तैयारियां कर ली गई हैं।
जी
और साथ ही साथ जो अति संवेदनशील इलाके हैं उनके बक्से वहां खुलेंगे स्ट्रांग रूम में, तो इन सब चीजों को देखते हुए आसपास की जो पुलिस टुकड़ियां उनको भी लाई गई है और पुलिस प्रशासन की हर टुकड़ियां मतगणना के लिए तैयार है और पूरा प्रशासन चौकन्ने के साथ हर एक चीजों पे चप्पे चप्पे पे नजर बनाया हुआ है। वहीं स्ट्रांग रूम की पूरी रखवाली सही से की जा रही है। जी
ओम शंकर जी, मेरा प्रश्न अब आपसे है कि ऐसी खबरें लगातार सामने आ रही हैं कि जो सपा के कार्यकर्ता और प्रत्याशी हैं वो लगातार अभी से ही मतगणना स्थल पर अब पहुंचने लगे हैं, इसको लेकर पुलिस प्रशासन कितना अलर्ट नजर आ रहा है?
या पुलिस प्रशासन के साथ साथ पैरामिलिट्री कंपनियों को भी निर्देशित कर दिया गया है कि अगर जो कोई भी उपद्रव उपद्रव ही करता है वहां पर जो है तो निश्चित ही उसका सख्ती तो सख्ती से निपटा जाए।
जी
अखिलेश यादव के उस पत्र से जिसमें बनारस और सोनभद्र जैसे जनपदों में ई वी एम मिलने या पकड़ने की शिकायत होने के बाद जब उन्होंने एक पत्र लिखा है पूरे उत्तर प्रदेश के समाजवादियों के नाम की जो है आप लोग जो है वो ई वी एम की रखवाली करिए, तब रात से ही उनके पत्र का संज्ञान लेते हुए भारी संख्या में समाजवादी पार्टी के जो कार्यकर्ता है वो स्ट्रांग रूम के बाहर मौजूद है। हालांकि जिला प्रशासन ने उनसे के साथ सख्ती से निपटने के लिए पूरी तैयारी की है।
विभांशु, अगर देखा जाए तो लगातार सपा के जो कार्यकर्ता है, प्रत्याशी हैं, वो लगातार मतगणना स्थल के बाहर मौजूद है ई वी एम की निगरानी के लिए, तो क्या लगता है कि जितने भी सपा कार्यकर्ता और प्रत्याशी हैं उन्हें प्रशासन पे भरोसा नहीं है?
जी मुस्कान, अगर बात करें तो कल देर शाम साढ़े छह बजे के करीब अखिलेश यादव की प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई, जिसमें साफ तौर पे जो समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ता थे, जिलाधिकारी, जिलाध्यक्ष थे, इन लोगों को निर्देश दिया गया कि आप स्ट्रांग रूम की पूरी निगरानी करिए और ये देखिए कि आखिर किस हद तक वहां सुरक्षा की जा रही है।
जी जी
और वहीं ऐसे तमाम विपक्ष के नेताओं ने ई वी एम की हेराफेरी को लेकर ऐसे बवाल काटा कल के दिन में, जिसमें आपने देखा कि बनारस के अंदर में एक ई वी एम से लदी ट्रक पकड़ी गई, जिसको लेकर काफी माहौल अफरा तफरी मच गया और प्रदेश भर में लोगों के, के मोबाइल फोन से लेकर तमाम टी वी माध्यम पर दिखने लगा। जिसके बाद प्रशासन की इस पर इस प्रशासन का इस पर जवाब आता है कि ये जो मतगणना ई वी एम मशीनें जा रही थी, ये ई वी एम मशीनें मतगणना के लिए ट्रायल के लिए जा रही थी, जो अल्फा बीटा गामा कोड पड़ा हुआ है इसमें। उसके बाद इन सब चीजों को देखते हुए जब प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई तो प्रेस कॉन्फ्रेंस का जो अगर देख सकते हैं परिणाम, तो देर शाम चाहे बात की जाए मऊ गाजीपुर एरिया में कि जो सीटें हैं वहां पे अब्बास अंसारी समेत दारा सिंह चौहान और समाजवादी पार्टी की तरफ से पचहत्तर जिलों में पचहत्तर ऐसे बड़े चेहरों को लगाया गया है जो पूरी तरह से स्ट्रांग रूम की रखवाली करेंगे, उनके नेतृत्व में रखवाली की जाएगी।
जी
तो खास तौर पे हम साफ तौर पे हम देख सकते हैं कि समाजवादी पार्टी कहीं ना कहीं मतगणना और स्ट्रांग रूम को लेकर काफी अलर्ट है कि ऐसा ना हो।
जी
वहीं जो अधिकारी है, आला अधिकारी, उनकी तरफ से बयान आ रहा है और इस पे कहा जा रहा है कि ऐसा कुछ नहीं हो रहा है और स्ट्रांग रूम पूरी सी सी टी वी के नजर में है और प्रत्याशी इस पूरे वहाँ स्ट्रांग रूम की रखवाली जो वहां पे तैनात लोग हैं वो देख सकते हैं। जी
विभांशु, मैं आपसे ये जानना चाहूंगी कि आ, अगर जब चुनाव आयोग ने इतनी एडवाइजरी जारी कर दी है कि मतगणना स्थल के अंदर सी सी टी वी लगेगी, जो भी बैलेट पेपर्स की काउंटिंग होगी वो सारी सी सी टी वी की निगरानी में होगी, उसके बावजूद जो सपा कार्यकर्ता है वो आखिर क्यों मतगणना स्थल के बाहर पहुंच रहे हैं?
जी आपको बता दें कि इस बार का चुनाव ई वी एम से हो रहा है। बैलेट पेपर जो है वो दिव्यांगजन और पोस्टल बैलेट में यूज हुआ है। जो दिव्यांगजन है या बुजुर्ग है या सरकारी कर्मचारी है, उनको दो दिन पहले मतदान मतदान कर चुके हैं, उनका वोट जो होगा वो बैलेट पेपर सब बाकी ई वी एम से होता।
जी
ई वी एम को साफ तौर पे जो तत्कालीन विपक्ष सरकार है, खास तौर पे समाजवादी पार्टी, वो ई वी एम में छेड़छाड़ की बात कर रही है। वहीं कल एक समाजवादी पार्टी के नेता के द्वारा कहा गया कि ई वी एम को हैक किया जा रहा है, जिसके बाद इलेक्शन कमीशन ऑफ जो इंडिया, जो उत्तर प्रदेश का चुनाव पूरा आयोजन कर रहा है, उनकी तरफ से बयान आता है कि ऐसा कुछ नहीं हो सकता और ई वी एम पूरी सुरक्षित रखी हुई है।
जी
वहीं बैलेट पेपर को लेकर जो आपके पोस्टल बैलेट से मतदान हुए थे, उसके कई सारे बैलेट पेपर कूड़े में मिले और तमाम जगहों पर मिले, जिसको लेकर भी काफी समाजवादियों के अंदर, जो पार्टी के कार्यकर्ता थे उनके अंदर रोष था।
जी
और वहीं अगर बात करें तो जो ई वी एम से निकलने वाले वी वी पैट होता है उसके भी मिलने के सूचना मिली थी, मगर उसको बताया गया कि ये सब ऐसे पुराने हैं और अभी के नहीं हैं।
जी ओम शंकर जी, मेरा प्रश्न अब आपसे है कि लगातार जब से आ, आ, ये मतदान संपन्न हो चुके हैं तो सपा कार्यकर्ता कार्यकर्ताओं के साथ ही सपा सुप्रीमो भी लगातार ई वी एम पे सवाल उठा रहे हैं।
जी
ऐसा आखिर वो कर क्यों रहे हैं? क्या उन्हें भरोसा नहीं है कि इस बार यू पी की जनता उन्हें जीत का ताज पहनाएगी?
जी हाँ, कहीं ना कहीं जो है पहले सब कुछ सामान्य चल रहा था, लेकिन जैसे ही Exit Poll आए हैं तो समाजवादी खेमे में हड़क हड़ हड़कंप मच गया है और कहीं ना कहीं वो ई वी एम को ही टारगेट करते हुए नजर आ रहे हैं।
जी
उनको ऐसा लग रहा है कि ई वी एम में जरूर धांधली हुई है, नहीं तो हम हमारी सरकार जो है Exit Poll बनते हुए दिखा सकते थे। लेकिन जो है Exit Poll आने के बाद समाजवादी पार्टी के जो नेता है उनमें हड़कंप है, जो कार्यकर्ता है उनमें कहीं ना कहीं वो मायूसी भी देखी जा रही है।
विभांशु, अगर बात सपा की की जाए तो सपा ने चुनावों के पहले ही चुनाव आयोग से ये गुजारिश की थी कि जो Exit Poll है उन पर रोक लगाई जाए। तो क्या सपा को ये डर था कि अगर Exit Poll के जो Exit Poll है वो पहले सामने आ जाएगा तो सपा के जो भी प्रत्याशी हैं उनकी इधर उधर छटनी हो सकती है?
जी आपको बता दें मुस्कान की चुनाव से ठीक पहले सपा और जो भी विपक्ष प्रमुख विपक्ष दल है उनकी तरफ से Exit Poll लगा पे रोक लगाने को लेकर इलेक्शन कमीशन के जो आला अधिकारी है उनकी तरफ से ज्ञापन दिया गया था कि आप Exit Poll को चुनाव के आखिरी फेज तक रोक दें।
जी
और वहीं आपने देखा कि सात तारीख के मतदान के बाद देर शाम Exit Poll आना शुरू हो गए। इनका साफ तौर पे विपक्ष का ये कहना था कि Exit Poll दिखाकर आप पोलराइजेशन को एक तरफ कर सकते हैं, जिसमें आपने देखा कि Exit Poll आने के बाद भाजपा की सरकार पूर्ण बहुमत के साथ बन रही है, मगर Exit Poll पे आए तो Exit Poll बस एक अनुमान है।
जी
ये मतगणना के बाद साफ होता है कि सत्ता में कौन आएगा। जो एग्जैक्ट फिगर है वो फिगर आपके मतगणना के बाद आता है। तो कहीं ना कहीं विपक्ष को इस, इस बात से डर लग रहा था कि Exit Poll से वोटों का पोलराइजेशन हो सकता है, जिसको लेकर जो समाजवादी पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष हैं नरेश उत्तम पटेल, चाहे अगर बात की जाए बसपा, चाहे बात की जाए आप, चाहे कांग्रेस, सभी के तरफ से ज्ञापन इलेक्शन कमीशन को दिया गया था कि इस पे रोक लगाया जाए और इलेक्शन कमीशन इसको संज्ञान में लेते हुए Exit Poll पे रोक लगाया था और देर शाम सात बजे से Exit Poll आने शुरू हो गए हैं और Exit Poll को महज हम एक अनुमान के तौर पे देखेंगे। जी
ओम शंकर जी, जब से Exit Poll सामने आए हैं तभी से लगातार सपा समेत जो भी तमाम अन्य विपक्षी दल है वो लगातार सरकार और चुनाव आयोग पे सवाल उठा रहे हैं। तो क्या Exit Poll देकर जो भी विपक्षी पार्टियां हैं उनमें खलबली मच गई है?
जी हाँ, अगर जो और विपक्षी दलों की बात करी जाए तो चाहे बहुजन समाज पार्टी हो चाहे आम आदमी, उसमें उन पार्टियों में उतनी बेचैनी नहीं दिख रही है जितनी समाजवादी पार्टी के नेताओं के द्वारा दिखाई पड़ रही है। आपको बताते चले कि रा, रायबरेली जनपद में रात भर समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी अपने कार्यकर्ताओं के साथ जो है वो ई वी एम स्ट्रांग रूम के बाहर ही तैनात रहे हैं और उनकी रखवाली के लिए रात भर वही जो है नाश्ता मंगाया गया, वही खा पी के रात भर वही सोए हैं।
जी
कहीं ना कहीं अखिलेश यादव का जो ये आह्वान था कि ई वी एम की रखवाली करें आप लोग, नहीं तो उसमें हेरा फेरी हो सकती है। ये exit poll के जो नतीजे हैं, हालांकि ये आखिरी परिणाम नहीं है, आखिरी परिणाम तो दस मार्च को आना है, लेकिन Exit Poll के नतीजों ने समाजवादी पार्टी के खेमे में एक बेचैनी सी मचा दी है।
जी धन्यवाद विभांशु और ओम शंकर जी इस खबर पर हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो आपको बता दें कि कल उत्तर प्रदेश में जितने भी अभी तक चुनाव हो चुके हैं, सात चरणों में उत्तर प्रदेश में चुनाव संपन्न हुए हैं, जिसके नतीजे कल दस मार्च को आने हैं, जिसको लेकर तमाम जिलों से, चाहे वो लखनऊ हो, रायबरेली हो, गोरखपुर हो, बस्ती हो और कन्नौज ही क्यों ना हो, लगातार मतगणना स्थल के बाहर जो सपा कार्यकर्ता है वो ई वी एम की निगरानी के लिए पहुंच रहे हैं कि कहीं ऐसा ना हो कि ई वी एम में कोई गड़बड़ी हो जाए। और लगातार जब से Exit Poll आए हैं तभी से जो सपा समेत जो भी तमाम विपक्षी पार्टियां हैं वो लगातार ई वी एम के मुद्दे पर सवाल उठा रही हैं, लगातार ई वी एम को कटघरे में खड़ा कर रही हैं। इसी को लेकर वो लगातार अपने पार्टी के प्रत्याशियों से अपील भी कर रही है कि वो मतगणना स्थल के बाहर से हटे नहीं, जब तक नतीजे नहीं आते हैं। जो भी प्रत्याशी और कार्यकर्ता है वो डटे रहे। कई जिलों से ऐसी भी खबरें आ रही हैं कि ढोल मंजीरों के साथ भी ई वी एम की निगरानी की जा रही है, तो कहीं जो भी कार्यकर्ता है, सपा के कार्यकर्ता है, वो मतगणना स्थल के बाहर बैठकर ही अपना जो आहार है वो ले रहे हैं। तो कहीं पे सपा के प्रत्याशी जो है वो दूरबीन की नजर से भी लगातार मतगणना स्थल पर नजर बनाए हुए हैं। तो जब से Exit Poll के नतीजे सामने आए हैं तभी से लगातार तमाम पार्टियों के दिग्गज ई वी एम पे सवाल उठा रहे हैं, ई वी एम को कटघरे में खड़े कर रहे हैं। लेकिन अब इसका खुलासा तो कल ही हो पाएगा कि आखिर जो जनता है उसने किसके सर पे जीत का ताज पहनाया है, किसको सूबे की सत्ता अगले पांच साल के लिए सौंपी है, इसका खुलासा कल दस मार्च को होगा। लेकिन मतगणना से पहले ही लगातार ई वी एम में धांधली की खबरों को लेकर जो सपा के कार्यकर्ता है, प्रत्याशी है, सपा समेत जितनी भी अन्य विपक्षी दल है वो लगातार मतगणना स्थल के बाहर पहुंच रही है, जिसको लेकर पुलिस प्रशासन भी पूरी तरह से अलर्ट हो चुका है कि कहीं से किसी भी तरह की दंगे की भी खबरें सामने ना आए और जो मतगणना है वो भी शांतिपूर्ण तरीके से संपन्न हो चुके हैं। इसको लेकर पुलिस प्रशासन पूरी तरह से अलर्ट हो चुका है और लगातार मतगणना से पहले जो तमाम जिले हैं वहां पे जिलाधिकारी समेत जितने भी आला अधिकारी हैं वो जाकर मतगणना स्थल पर जो भी व्यवस्थाएं हैं उनका जायजा ले रहे हैं और जो भी थोड़ी बहुत छुटपुट कमियां रह गई हैं उनको दुरुस्त करने का भी निर्देश दिया जा रहा है। और ये भी कहा गया है कि जितनी भी ई वी एम की काउंटिंग होगी, जितने भी बैलेट पेपर्स की काउंटिंग होगी, वो सारी सी सी टी वी कैमरे की निगरानी में होगी। लेकिन इसके बावजूद भी जो लगातार विपक्षी दल है उनके कार्यकर्ता मतगणना स्थल के बाहर अपना डेरा डाले हुए हैं। जबकि अगर बीती शाम की बात करें तो सपा सुप्रीमो ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए ई वी एम को कटघरे में खड़ा किया था और अपने जिलाध्यक्षों से, कार्यकर्ताओं से और प्रत्याशियों से अपील की थी कि वो लगातार वो लगातार जब तक नतीजे सामने नहीं आते हैं तब तक मतगणना स्थल के बाहर खड़े रहें।
मतगणना स्थल के बाहर अपना डेरा डाले रहे, जिससे नतीजे पहले पूरे सामने आ जाए, उसके बाद ही वो मतगणना स्थल से हटेंगे। तो तमाम जिलों से ऐसी खबरें सामने भी आ रही हैं कि जो सपा कार्यकर्ता है वो लगातार मतगणना स्थल के बाहर भारी संख्या में पहुंच रहे हैं। तमाम जिलों के जो दिग्गज नेता है, जो जिला अध्यक्ष हैं, वो लगातार मतगणना स्थल पर पहुंच रहे हैं। तो वही अगर इस चुनावों की बात की जाए तो इस चुनावों में सपा सुप्रीमो खुद चुनावी मैदान में उतरे हैं, योगी आदित्यनाथ खुद चुनावी मैदान में उतरे हैं, तो इनकी साख दांव पर लगी है, जिसका खुलासा भी कल होगा। इस दौरान लगातार जो है पुलिस प्रशासन भी अलर्ट हो चुका है कि शांतिपूर्ण तरीके से तमाम जनपदों में मतदान हो सके, कहीं से भी किसी तरह की झड़प या हिंसा की खबर नहीं आए। इसको लेकर पुलिस प्रशासन ने पूरी अपनी कमर कस ली है और लगातार सुरक्षा व्यवस्था को पूरी तरह से चाक चौबंद कर लिया है। इस वक्त आप अपनी टीवी स्क्रीन पर जो तस्वीरें देख रहे हैं, इसमें लखनऊ, रायबरेली, गोरखपुर और बस्ती की तस्वीरें देख रहे हैं, जहां पे मतगणना के पहले जो भी सपा कार्यकर्ता और प्रत्याशी हैं वो मतगणना स्थल के बाहर निगरानी कर रहे हैं। और ऐसी भी खबरें सामने आ रही है कि सपा सुप्रीमो के आह्वान पर ही जो भी कार्यकर्ता और प्रत्याशी हैं वो मतगणना स्थल के बाहर निगरानी कर रहे हैं। जब से ही Exit Poll के नतीजे सामने आए हैं तभी से जो तमाम विपक्षी पार्टियां हैं वो लगातार ई वी एम को कटघरे में खड़ा कर रही हैं, जिसको लेकर तमाम पार्टियों ने अपने कार्यकर्ताओं से अपील भी की है कि जब तक जब तक नतीजों के खुलासे ना हो जाए तब तक वो मतगणना स्थल के बाहर अपना डेरा डाले रहे, वहां से हिले नहीं। और यही वजह है कि जो भी तमाम पार्टियों के कार्यकर्ता और प्रत्याशी है जो इस वक्त मतगणना स्थल के बाहर है वो वहीं पर अपना डेरा जमाए हैं, वहीं पर वो अपना आहार ले रहे हैं। फिर चाहे वो खाने की बात करें या फिर पीने की बात करें, वो जो भी अपनी कार्यशैली है वो लगातार मतगणना स्थल के बाहर ही रहकर अंजाम दे रहे हैं। इस खबर पर तमाम जानकारी के लिए गोरखपुर से हमारे संवाददाता हिमांशु जुड़ चुके हैं। तो हिमांशु जी, जब से Exit Poll सामने आए हैं तभी से लगातार सपा और तमाम अन्य दलों की तरफ से ये दावा किया जा रहा है कि कहीं ई वी एम में गड़बड़ी ना हो जाए, इसको लेकर प्रशासन ने क्या कुछ तैयारियां कर रखी हैं?
देखिए, गोरखपुर की बात करें तो यहाँ के गोरखपुर विश्वविद्यालय में स्ट्रांग रूम बनाया गया है, जहाँ पे अंदर जो है एस एस बी जो कि पैरामिलिट्री फोर्स है, अर्धसैनिक बल है।
जी
उसके बाद जो है पी एस सी और उसके बाहर तीसरे कवच में, सुरक्षा कवच में पुलिस है, जो कि यूपी पुलिस की फोर्स तैनात है।
जी
ऐसे में अधिकारी भी वहां पे दौरा कर रहे हैं और नजर बढ़ाए हुए हैं। डी एम, एस एस पी सभी दौरा करके जा रहे हैं। और इसके अलावा आप बात करें तो सभी पार्टियों के दस दस प्रत्याशी प्रत्याशी सहित दस दस कार्यकर्ता जो है वहां पे ई वी एम की सुरक्षा के लिए बैठे हुए नजर लगा रहे हैं। और इसमें जब से पोलिंग के रिजल्ट आया है, पोलिंग रिजल्ट जब से आया है कि बी जे पी आगे हो रही है, तो ऐसे में सभी पार्टियों की तरफ से आरोप प्रत्यारोप लगाया जा रहा है। सपा की तरफ से कल अखिलेश यादव जो सपा प्रमुख है उनके तरफ से आह्वान किया गया, जिनसे जिससे लेकर के गोरखपुर में गोरखपुर विश्वविद्यालय पे जहां स्ट्रांग रूम है वहां पे सैकड़ों की तादाद में सपा के कार्यकर्ता और प्रत्याशी पहुंच गए।
हिमांशु जी, अगर बात करें जाए सपा की तो सपा लगातार ये सवाल उठा रही है, लगातार ई वी एम को कटघरे में खड़ा कर रही है, तो क्या लग रहा है कि क्या सपा को चुनाव आयोग की कार्यशैली पर भरोसा नहीं है?
जी, ऐसे में आ, कल आ, हम बात करने की कोशिश किए थे सुनील सिंह से।
जी
सुनील सिंह सपा के वरिष्ठ नेता हैं और ये युवा वाहिनी में पहले रहे, योगी आदित्यनाथ के काफी करीबी रहे, लेकिन इसके बाद इनके ऊपर काफी मुकदमे आपराधिक लगे, तो ऐसे में उन, वो सपा में शामिल हो गए हैं और वरिष्ठ नेता के रूप में उन्होंने कहा उनकी हमें भाजपा लूट पलूट कर रही है और इसमें हमें भरोसा नहीं है, क्योंकि उन्होंने प्रमुख यहाँ पे प्रिंसिपल सेक्रेटरी को ही चेंज कर दिया है।
जी हिमांशु जी, अगर चुनाव आयोग के एडवाइजरी की बात करें तो चुनाव आयोग ने ये कहा है कि जो भी ई वी एम से जो भी काउंटिंग होगी, जो भी बैलेट पेपर्स की काउंटिंग होगी, वो सारी निगरानी में होगी। उसके बावजूद भी जो सपाई है वो लगातार मतगणना स्थल के बाहर अपना डेरा जमाए हुए हैं।
जी हाँ, हम बता दें कि यहाँ पे जितने भी सपा के प्रत्याशी और कार्यकर्ता हैं, जिला अध्यक्ष हैं, सभी वहाँ पहुंच गए और पूरी तरह से इसको डी डी यू को पूरी तरह से गोरखपुर विश्वविद्यालय को जहाँ पे स्ट्रांग रूम बना है हर जगह से घेर लिए हैं और कह रहे हैं कि हम रजाई गद्दा डाल के यहीं करेंगे, क्योंकि डी एम और एस एस पी पे फोर्स बनाया जा रहा है मंदिर से, जो इनका कार्यालय है योगी आदित्यनाथ का। भाजपा और योगी आदित्यनाथ इसमें जरूर कुछ गड़बड़ी करने की कोशिश करेंगे। उनका ये कहना है जैसे कि बनारस में तीन गाड़ियां ई वी एम मशीन लेकर के घूमती रही, ऐसा ही गोरखपुर में भी किया जा सकता है।
हिमांशु जी, अगर बात करी जाए सपा की तो सपा सुप्रीमो इस बार खुद चुनावी मैदान में उतरे हैं चुनाव लड़ने के लिए, लेकिन जब से Exit Poll के नतीजे आए हैं सपा सुप्रीमो में भी खलबली मच गई है और वो लगातार जो तमाम जगह के जिलाध्यक्ष है, प्रत्याशी है, कार्यकर्ता है, उनको लगातार ये कह रहे हैं कि वो मतगणना स्थल के बाहर अपना डेरा डाले रहे। ऐसा क्यों आखिर?
देखिए, जब से Exit Poll के नतीजे आए हैं तब से सपा के कार्यकर्ता जो है एक्टिव हो गए। सपा सुप्रीमो की तरफ से, अखिलेश यादव की तरफ से ये कहा गया है कि भाजपा कभी भी गड़बड़ी कर सकती है, योगी आदित्यनाथ मंदिर में बैठ करके ही गड़बड़ी कर सकते हैं अपने मुख्यालय से। ऐसे में सैकड़ों की तादाद, पहले तो दस का यहाँ पे प्रशासन की तरफ से हर प्रत्याशी को दस दस लोगों को जाने की एंट्री दी गई थी प्रत्याशी सहित, कि वहां जाकर के ई वी एम की रखवाली देखभाल कर सकते हैं दूर से। लेकिन सपा सुप्रीमो ने इसका आह्वान किया है कि कभी भी भाजपा इससे गड़बड़ी कर सकती है, जैसा कि सोनभद्र और वाराणसी का आरोप उन्होंने लगाया कि ऐसा किया गया है, बरेली में भी किया गया है। तो इससे जितने भी प्रदेश में जिला अध्यक्ष हैं उनको आह्वान किया गया है कि सैकड़ों की तादाद में जाकर के ई वी एम की रखवाली करें।
जी हिमांशु जी, गोरखपुर में सपा के अलावा और कौन कौन से पार्टी के कार्यकर्ता है जो इस वक्त ई वी एम, जो इस वक्त मतगणना स्थल के बाहर अपना डेरा डाले हुए हैं?
कि मतगणना स्थल के बाहर आपको बता दें कि गोरखपुर में आ, आ, सपा के जिला अध्यक्ष अवधेश यादव और प्रत्याशी पिपराइच के अमरिंदर निषाद सहित सुनील सिंह और गर्वेश जो लोहिया वाहिनी के उपाध्यक्ष हैं, वो भी यहाँ पे डेरा डाले हुए हैं।
जी धन्यवाद हिमांशु इस खबर पर हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो कल जो उत्तर प्रदेश में है वो जो अभी तक चुनाव हो चुके हैं उसके नतीजे सामने आने हैं, जिसको लेकर सपा के जो सभी पार्टी के कार्यकर्ता है, जो प्रत्याशी है, सपा समेत जो भी तमाम विपक्षी दल है जिनके कार्यकर्ता और प्रत्याशी लगातार मतगणना स्थल के बाहर अपना डेरा डाले हुए हैं। जब से Exit Poll के नतीजे आए हैं तब से सपा सुप्रीमो ने यह आह्वान किया था कि जो भी कार्यकर्ता और जो भी प्रत्याशी है वो मतगणना स्थल के बाहर मौजूद रहे, ई वी एम की निगरानी करे। यही वजह है कि लगातार तमाम जिलों में सपा के कार्यकर्ता प्रत्याशी मतगणना स्थल के बाहर अभी से ही बैठ चुके हैं। आपको बताते चले कि बीते सात मार्च को जो आखिरी चरण का मतदान है वो संपन्न हो चुका है, जिसके बाद देर शाम से ही Exit Poll के जो नतीजे हैं, जो Exit Poll है वो सामने आने लगा था। और Exit Poll में अगर तमाम चैनलों के देखा जाए, अगर हम प्राइम टीवी के टीवी स्क्रीन का ही Exit Poll देखें तो इसमें भाजपा को जीत मिलती हुई नजर आ रही है। वहीं जब से Exit Poll के नतीजे सामने आए हैं तभी से अखिलेश यादव लगातार अपनी पार्टी के जो कार्यकर्ता है, लगातार जो प्रत्याशी है उनसे अपील कर रहे हैं कि वो मतगणना स्थल से डटे रहे, मतगणना स्थल से हिले नहीं। यही वजह है कि लगातार लखनऊ, रायबरेली, गोरखपुर, बस्ती और कन्नौज समेत तमाम जितने भी प्रदेश में जनपद है वहां पे सपा कार्यकर्ता, सपा प्रत्याशी मतगणना स्थल के बाहर अभी से ही डट चुके हैं, जिसको लेकर पुलिस प्रशासन भी अब पूरी तरह से अलर्ट हो चुका है ताकि किसी भी तरह की कोई अनहोनी ना हो। जबकि बीते ही देर रात एक वाराणसी से ऐसी खबर आई थी जिसके बाद से पूरे प्रदेश में अब प्रशासन अलर्ट हो चुका है। पूरे प्रदेश में जो सुरक्षा व्यवस्था है वो पूरी तरह से दुरुस्त कर ली गई है। तो आपको बताते चले कि अभी तक हम आपने हमारे लखनऊ, रायबरेली और गोरखपुर के संवाददाताओं से सुना कि इन तीनों ही जिलों पर जो सपा कार्यकर्ताओं के साथ ही जो अन्य विपक्षी दल है उनके भी जो कार्यकर्ता है, जो प्रत्याशी है वो मतगणना स्थल के बाहर ही अपना डेरा डाले हुए हैं। वहीं पे वो खाना भी बना रहे हैं, क्योंकि उनसे आह्वान किया गया है कि जब तक नतीजे सामने ना आए तब तक वो मतगणना स्थल के बाहर से हिले नहीं। तो आपको हम बताते चले कि उत्तर प्रदेश में फरवरी से जो लोकतंत्र का महापर्व यानी कि चुनाव शुरू हुआ था वो अब अपने अंतिम चरण की ओर बढ़ रहा है, यानी कि कल दस मार्च को जब नतीजे आएंगे इसके साथ ही लोकतंत्र का महापर्व पूरी तरह से समाप्त हो जाएगा और इसका खुलासा हो जाएगा कि आखिर जनता ने किसके सर पर आगामी पांच साल के लिए जीत का ताज पहनाया है।
इस खबर पर तमाम जानकारी के लिए बस्ती से हमारे संवाददाता रजनीश जुड़ चुके हैं। रजनीश जी, मेरा पहला प्रश्न आपसे ये है कि कल मतगणना होनी है, इसको लेकर पुलिस प्रशासन ने क्या कुछ तैयारियां कर रखी है?
देखिए, पुलिस प्रशासन ने पूरी तरीके से सुरक्षा के कड़े इंतजाम किए। वहीं हाईवे पे हड़िया से लेकर जो है एक डेढ़ किलोमीटर तक की दो किलोमीटर की दूरी पे जो है वहाँ बैरिकेटिंग करके एक तरफ लेन चालू कर देगा, एक तरफ जो है लेन को कल की मतगणना के दृष्टिकोण से उसको रोका रोका गया है ताकि आने जाने में कोई भी किसी को असुविधा ना हो।
रजनीश जी, अगर बात की जाए तो तमाम जिलों से ऐसी खबर आ रही है कि जो सपा कार्यकर्ता है वो लगातार मतगणना स्थल के बाहर अपना डेरा जमाए हुए हैं, तो क्या बस्ती से भी अभी ऐसी कोई खबर सामने आई है?
देखिए, जब से अखिलेश जी ने आह्वान किया है सभी जनपद के जो है जिलाध्यक्षों से, कार्यकर्ताओं से सपा के, तो कहीं न कहीं वो उसमें एक खासा उत्साह लोगों में दिख रहा है और लगातार मतगणना कल अभी होनी है, लेकिन जो सपा के जितने भी कार्यकर्ता है, प्रत्याशी है, नेतागण है, सभी जो है मतगणना स्थल पे स्ट्रांग रूम के बाहर बिल्कुल पूरी तरीके से सुरक्षा के दृष्टिकोण से मुस्तैदी अपनी पूरी जमाए हुए हैं।
जी रजनीश जी, अगर देखा जाए तो जब से Exit Poll के नतीजे आए हैं तभी तभी से तमाम जो भी विपक्षी दल है, चाहे वो सपा हो चाहे वो कांग्रेस हो, उनके कार्यकर्ताओं और प्रत्याशियों में खलबली मच गई है। तो क्या यही वजह रही है कि जिस वजह से लगातार विपक्षी दल मतगणना स्थल के बाहर अपना डेरा डाले हैं?
देखिए, Exit Poll की अगर बात करें हम, जिस तरीके से पश्चिम बंगाल में exit poll exit poll दिखाया गया था तो कहीं न कहीं उसमें भारी उलटफेर हुआ। Exit Poll कुछ और दिखाया गया और लेकिन मतगणना के दौरान नतीजे कुछ और आए। तो कहीं न कहीं हम अगर यूपी की बात करें तो यहाँ का जो Exit Poll दिखाया जा रहा है, जिस तरीके से चैनलों पे हर एक जगह उसको जो है सर्वाइव किया जा रहा है, लेकिन कहीं न कहीं Exit Poll जो है अपने आप में ओरिजिन नहीं माना जा रहा है। कल दस मार्च को मतगणना होनी है, आ, सबके भाग उसी में कैद है और ऑटोमेटिक मतगणना के दौरान होने के पश्चात जो है ये क्लियर हो जाएगा आ, किसके सर पे ताज बजेगा, कौन यूपी का मुखिया बनेगा।
जी
जी
लेकिन अगर रजनीश जी देखा जाए तो जब से Exit Poll के नतीजे सामने आए हैं तब से जो भी तमाम विपक्षी दल है वो लगातार ई वी एम को कटघरे में खड़ा कर रहे हैं। तो ये कहना कहीं ना कहीं गलत नहीं होगा कि Exit Poll के जो नतीजे हैं उसके बाद से सभी विपक्षी दलों में खलबली मच गई है।
देखिए, जाहिर सी बात है विपक्षी दल आरोप प्रत्यारोप का दौर लगा ही रहा है और ये उनको कहीं न कहीं विपक्षी दल जो आरोप लगा रहा है तो ये कहीं न कहीं कह रहे हैं कि ये Exit Poll जो है हम लोगों को बरगलाने का एक काम किया जा रहा है और इसके हम लोग बहकावे में आने वाले नहीं है।
जी
Exit Poll कोई तय मानक नहीं है, जबकि मतगणना होगी, वोटों की काउंटिंग होगी, वही तय और मानक रहेगा और उसी के आधार पर किसी भी पार्टी का हो उसका जीत और हार भविष्य तय रहेगा।
रजनीश जी, लगातार जो तमाम पार्टी के कार्यकर्ता है वो मतगणना स्थल के बाहर अभी से ही अपना डे, डेरा डाल चुके हैं। तो क्या जो सपा है, जो सपा के कार्यकर्ता और जिलाध्यक्ष है, उन्हें चुनाव आयोग की कार्यशैली पर भरोसा नहीं है?
देखिए, भरोसे की बात तो चुनाव आयोग की कार्यशैली पर भरोसा तो करना ही पड़ेगा, जाहिर सी बात है, क्योंकि जिस तरीके से निष्पक्ष चुनाव कराया गया है। लेकिन अब सवालिया निशान खड़ा होता है ई वी एम पे, जिस तरीके से तमाम जगहों से खबरें आ रही हैं, ई वी एम में उलटफेर करने का, पर्चियां मिलने का दावा किया जा रहा है, तमाम ऐसी जो खबरें चल रही हैं या सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है, तो कहीं न कहीं सपा के खेमे में इसको लेकर एक बहुत बड़ा मतलब उलटफेर का वो है डर बना हुआ है। तो कहीं न कहीं जो है वो लोग जो है मतगणना के दिन और एक लगातार मतगणना के दिन ही नहीं, अपितु जो है पिछले एक हफ्ते से लगातार जो है मतगणना स्थल पर स्ट्रांग रूम के बाहर पूरी तरीके से सब लोग अपना जमावड़ा जमाए हुए हैं कि कहीं ना ऐसा सरकार के लोग या जो है उनके जो माथा था कहीं ना कहीं उलटफेर करने का उनके अंदर एक डर बना हुआ है।
जी। लेकिन अगर रजनीश जी देखा जाए तो लगातार चुनाव आयोग ये कह रहा है कि जो भी चुनावी नतीजे हैं वो सारे सी सी टी वी कैमरे की निगरानी में आएंगे, जिसके बावजूद भी लगातार ऐसी खबरें आ रही हैं कि जो सपा के कार्यकर्ता हैं, जो सपा के प्रत्याशी हैं, वो लगातार जब से अंतिम चरण का चुनाव संपन्न हो चुका है उसके बाद से ही मतगणना स्थल के बाहर मौजूद है। आखिर इसके पीछे की वजह क्या है?
देखिए, कहीं ना कहीं जैसे जो जिस तरीके से लोगों के भाषण के दौरान, लोगों की जनसभाओं के दौरान जो जन सैलाब उमड़ा था, उसको देखते हुए कहीं ना कहीं लोग अपने आप में एक चिंतन कर रहे हैं, कहीं ना कहीं चिंता का विषय बना हुआ है। तो अगर किसी के जनसभा में भारी भीड़ या भारी जनसैलाब उमड़ा था तो जाहिर सी बात है उससे एक आकलन लोग लगा रहे हैं कि इस जलान साहब जो जना जन सैलाब जो उमड़ा हुआ था तो उससे कहीं ना कहीं एक आंकड़ा लोग लगा रहे हैं कि इससे हमको भारी वोट मिले हुए हैं। तो कहीं ना कहीं उसको देखते हुए एक लोगों के मन में संशय बना हुआ है, इसीलिए लोग जो है वहाँ मतगणना स्थल पर स्ट्रांग रूम के बाहर जो है तैनात पूरी तरीके से मुस्तैद है।
जी
लेकिन अगर स्ट्रांग रूम की हम बात करें तो वहाँ सुरक्षा के दृष्टिकोण से तीन लेयर की सुरक्षा, कड़ी सुरक्षा, पूरा पुख्ता इंतजाम किया हुआ है, ऊपर से सी सी टी वी कैमरे भी लगे हुए हैं।
जी
तो कहीं ना कहीं जो है ऐसा तो नहीं लग रहा है कि, लेकिन फिर भी जो लोगों के मन में एक संशय बना हुआ है, जैसे ज्यादातर सपा के लोग जो है वो एक डर का माहौल बना हुआ, तो उसको कहीं ना कहीं एक मुस्तैदी के साथ जो है स्ट्रांग रूम के बाहर पूरा वो अपना जमावड़ा जमाए हुए हैं, चाहे वो जिला अध्यक्ष हो, चाहे कार्यकर्ता हो, चाहे प्रत्याशी हो, सभी लोग पूरी तरीके से पैनी निगरानी कर रहे हैं।
जी रजनीश जी, लगातार बस मेरा आपसे आखिरी प्रश्न ये है कि लगातार आप जनता के बीच जा रहे हैं, तो क्या लगता है बस्ती में किसकी हवा बहती हुई नजर आ रही है?
देखिए, बस्ती की अगर बात करें तो बस्ती में जो है सपा और भाजपा के बीच बहुत कड़ी टक्कर देखने को मिल रही है। और रही बात पब्लिक की, अगर कहीं कहीं विधानसभाओं में भी जो है त्रिकोणीय लड़ाई, वहाँ बी एस पी भी जो है उस लड़ाई में कहीं कहीं है, लेकिन अगर ज्यादातर हम बात करें तो सपा और भाजपा के बीच बहुत ही कड़ा मुकाबला देखने को मिल रहा है।
जी जी
लेकिन आने वाले दिनों में कल दस मार्च को ये क्लियर हो जाएगा किसकी सरकार बनती है और कौन यूपी का जो है मुखिया के रूप में बनता है।
जी जी धन्यवाद रजनीश जी इस खबर पर हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो अगर बात बस्ती की की जाए तो बस्ती में इस वक्त के चुनावों में भाजपा और सपा के बीच कड़ा टक्कर देखने को मिला था, जिसके बावजूद भी जो सपा के प्रत्याशी है और कार्यकर्ता है वो लगातार मतगणना स्थल के बाहर अपना डेरा डाले हुए हैं, लगातार मतगणना स्थल के बाहर मौजूद है। तो आपको बताते चले कि कल जो लोकतंत्र का महापर्व जो बीते फरवरी से चालू हुआ था वो कल अपने अंतिम चरण में पहुंच जाएगा, यानी कि कल जब दस मार्च को इसका खुलासा होगा कि आखिर प्रदेश में किसकी सरकार बन रही है। इसको लेकर लगातार आज ही से जो सपा के कार्यकर्ता और प्रत्याशी हैं वो लगातार मतगणना स्थल पर मौजूद है ताकि ई वी एम में कोई भी गड़बड़ी ना हो सके। वहीं इस मामले पर लगातार जो चुनाव आयोग है वो लगातार कह रहा है कि जो भी वोटों की काउंटिंग होगी वो सारी सी सी टी वी कैमरे की निगरानी में होगी, लेकिन इसके बावजूद भी प्रदेश के तमाम जिलों में जो सपा के कार्यकर्ता है वो लगातार मतगणना स्थल के बाहर इस वक्त मौजूद है। फिलहाल के लिए इतना ही। देश और प्रदेश की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए प्राइम टीवी।
क्या लग रहा है, क्या है चुनावी?
सरकार अपनी बखान कर रही है।
क्या माहौल है यहाँ पर?
यहाँ पे विभिन्न प्रकार की मेजोरिटियाँ होती है, सबका अपना अपना जो है मत है।
किस तरह से देखते हैं इस बार क्या माहौल है चुनाव?
इस बार माहौल बहुत ही बदला हुआ है।
क्या कहना, किसको वोट देंगे इस बार?
मैंने बोल दिया मैं भारतीय जनता पार्टी से, तो मेरी वोट कहाँ जाएगी?
अब आपको बताना पड़ेगा कि विकास कितना हुआ है।
ना सिख देखा ना ईसाई देखा, उन्होंने सभी को ढाई लाख रुपए दिए घर बनाने के लिए।
किसको वोट देना चाहेंगे?
क्या मोदी जी और योगी जी हैं वो फुल स्टॉप होता, ना कि क्वेश्चन मार्क।
दो हज़ार बाईस में किसे चाहते हैं?
सर मैं किसी को नहीं चाहता हूँ।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।